Hello दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं किसी भी mobile ko update kaise kar सकते हैं, mobile ko update karne का फ़ायदा क्या होता है। दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन को अपडेट कर लेते हो तो आपका फ़ोन नए जैसा हो जाता है और हैंग करने का नाम भी नहीं लेता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका भी फ़ोन कितना भी पुराना क्यों नहीं हो, आप उसे अपडेट कर लीजिएगा तो आपका जो फ़ोन है वो दोस्तों सुपर फास्ट काम करने लगेगा। तो mobile ko update karne के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर आपको सेटिंग एप्लीकेशन दिखेगा तो आपको सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे ही आप नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सिस्टम अपडेट। तो यहीं से दोस्तों आप अपने फोन को अपडेट कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको सिस्टम अपडेट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जैसे आप इस पे क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद दोस्तों फोन को अपडेट करने के लिए आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डाउनलोड एंड इंस्टॉल। तो आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जैसे ही आप इस पे क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कंटिन्यू डाउनलोडिंग। तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू डाउनलोडिंग पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो आपका जो फोन है और दोस्तों यहाँ पे अपडेट होना चालू हो चुका है। तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पे आपको परसेंटेज यहाँ पर दिखाई देगा फोन का, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है।
आपका।
उसके बाद यहाँ पर वेरीफाई होगा तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है और आपका फोन है वो दोस्तों यहाँ पे री स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है और आपका फोन यहाँ पे ओपन हो जाएगा कुछ टाइम के बाद। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है, आपको पाँच से दस मिनट यहाँ पे वेट कर लेना है। यहाँ पे आपका मोबाइल है और दोस्तों यहाँ पे अपडेट हो रहा है तो आपको कुछ टाइम वेट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो मेरा जो फोन है और दोस्तों यहाँ पे अपडेट हो रहा है, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ, तो आपको भी थोड़ा सा वेट कर लेना है। यहाँ पे अपडेट यहाँ पे हो रहा है, देख सकते हो यहाँ पे अपडेटिंग होना स्टार्ट हो चुका है, तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। दोस्तों mobile ko update karne के बाद आपका जो फोन है वो दोस्तों यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना लॉक लगा देना है, जो भी आपका फिंगर होगा यहाँ पे अपना फिंगर लगा लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे फिंगर लगा लेता हूँ। लगाने के बाद दोस्तों मेरा जो मोबाइल है वो दोस्तों यहाँ पे अपडेट हो चुका है। दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर आपको सिस्टम अपडेट का ऑप्शन दिखेगा, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो the system is already this latest version. दोस्तों यहाँ पे मेरे सिस्टम में लेटेस्ट वर्जन यहाँ पे अपडेट हो चुका है और दोस्तों अब हमारा जो फोन है वो दोस्तों यहाँ पे अपडेट हो चुका है। तो आप इस तरीके से अपने mobile ko update कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।